Radha Soami Satsang Beas की पुस्तक अनंद साहिब की ऑडियो रिकॉर्डिंग। ऑडियो कॉपीराइट 2023 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित। अनंद साहिब, लेखक डॉक्टर T. R. Shangari, प्रकाशक J C Sethi, secretary Radha Soami Satsang Beas, Dera Baba Jaimal Singh, Punjab. Copyright 2010 Radha Soami Satsang Beas, सर्वाधिकार सुरक्षित। पहला संस्करण 2010। विषय सूची Prakaashak Ki Or Se, लेखक की ओर से, अनंद साहिब, रामकली महला तीजा, अनंद, अनंद और आनंद, लावा, सूही महला चौथा, छंत घर पहला। Prakaashak Ki Or Se. मानव जाति के इतिहास में महान संत महात्मा गुरु पीर सदैव जीवन तथा इसके उद्देश्य के प्रति अपना दृष्टिकोण हम तक पहुंचाते रहे हैं। अधिकतर महापुरुषों ने अपने उपदेश को स्वयं अपने हाथों से नहीं लिखा है। वे अपने उपदेश को किसी विशेष मत मतांतर का रूप नहीं देना चाहते। वे ऊंच नीच, धर्म और जाति के भेदभाव के बिना सब श्रोताओं को समान रूप से अपना उपदेश देते हैं। संत महात्मा आम प्रचलित भाषा, साखियों तथा दृष्टांतों द्वारा श्रोताओं में ऊंचे आध्यात्मिक सत्य को जानने का शौक पैदा करते हैं। वे अपने अनुभव के आधार पर इसी सत्य का प्रचार करते हैं। धर्म ग्रंथ हमें राह दिखाते हैं। वे जानकारी देते हैं कि आध्यात्मिक सफर कहाँ से शुरू करना है और रास्ता कैसे तय करना है। धर्म ग्रंथ हमें याद दिलाते हैं कि वह परमात्मा हमारे अंदर है। उनमें जो उपदेश दर्ज है उस पर अमल करने की प्रेरणा देते हैं। सच्चा पारमार्थिक ज्ञान तथा दृढ़ विश्वास तभी पैदा होता है जब हम संत महात्माओं के उपदेश पर चलते हुए खुद रूहानी तरक्की करके अंतर में उस सत्य का साक्षात अनुभव प्राप्त कर लेते हैं।
धर्म ग्रंथ लिखित रूप में हम तक पहुँचे हैं, परंतु उनमें दर्ज वाणी का उच्चारण करने वाले महात्माओं को निजी अनुभव प्राप्त होता है। संत महात्माओं का उपदेश परमार्थी जीवों के लिए होता है, ताकि उन्हें अज्ञानता की गहरी नींद से जगाकर सच्चे रूहानी मार्ग के बारे में सचेत किया जा सके। शब्दों का अर्थ हर व्यक्ति अपनी सोच, विचारधारा और ग्रहण करने की शक्ति के अनुसार समझता है। जैसे जैसे हमारी सोच के दायरे का विस्तार होता है वैसे वैसे धर्म ग्रंथों के उपदेश की गहराई तथा महानता और अधिक उजागर होती जाती है। सच्ची आध्यात्मिक सूझ धर्म ग्रंथों के पाठ विचार से नहीं, बल्कि उनके उपदेश पर अमल करने तथा अपनी चेतना का विकास करने से संबंधित है। आदि ग्रंथ संसार के श्रेष्ठ धर्म ग्रंथों में से एक है। इसका संपादन गुरु अर्जुन देव जी ने किया। इस अनुपम ग्रंथ में गुरु नानक साहब से आरंभ हुई गुरु परंपरा से संबंधित छह गुरु साहिबान के अलावा अलग अलग धर्मों, जातियों तथा समय से संबंधित तीस अन्य संत महात्माओं की वाणी भी उपलब्ध है। इससे पता चलता है कि सब संत महात्मा एक ही सत्य का प्रचार करते हैं और वह सत्य यह है कि प्रभु के साथ प्रेम करना तथा उस द्वारा सृजित सारी मानव जाति को एक कुटुंब समझना। आनंद, गुरु अमरदास जी की आनंद की प्राप्ति के विषय पर कही गई कृति है। इस वाणी में ज्ञान, सौंदर्य तथा रस का अनुपम मिश्रण है। इस वाणी को विषय वस्तु और अभिव्यक्ति के आधार पर संसार के सर्वोत्तम पारमार्थिक साहित्य में शामिल किया जाता है। इस ऑडियो पुस्तक के अंत में गुरु रामदास जी द्वारा सूही राग में रचे गए चार छंतों को, जिनको लावा कहकर पुकारा जाता है, सम्मिलित किया गया है। ये लावा आनंद कारज यानी विवाह के समय भी पढ़ी जाती हैं। इस प्रकार इनका जनजीवन से गहरा संबंध है। जिस तरह गुरु साहिबान ने पट्टी, बावन अखरी, बारह माह आदि काव्य रूपों को पारमार्थिक विचारों की प्रस्तुति का साधन बनाया है, उसी तरह लावा में भी आध्यात्मिक उन्नति द्वारा जीवात्मा रूपी दुल्हन और परमेश्वर रूपी पति के मिलाप की प्रक्रिया पर प्रकाश डाला गया है। जेसी सेठी 20 अगस्त 2010।